हलो दोस्तों मेरे चैनल में आप सब का भहुत स्वागत है मेरे चैनल पर आप नए हैं तो सबसे पहले सब्सक्राइब कर देए और मेरी वीडियो पूरी देखिए और ज्यादा से ज्यादा सेर करें और मेरे चैनल पर बने रहें और मेरी वीडियो देखते रहें और मैं नई यह ए अउनारम। सितल मलड़े 2 हरी बृते। मैंने आपके लिए न। powin बताए हूँ शाउट्स लिए बचेवे श्थार्व सब्सक्राइब कि खांडभा बनाना बताऊंगी तो और अब हरी बनाने चपणते हैं और हरी मिर्ची ली है दो हरी मिर्ची को काटके डाल दिया है मैंने और लसन की एक दो कलिया ली है वो भी डाल दी इसमें और थोड़ा सा नमक डाला है स्वाद अनुसार और थोड़ा सा पानी डाल कर पीस लेंगे हम अच्छा बारिक ये देखिए ये पिसा गया है इस तरीके से अपसीए ज्यादा पतला भी नहीं करना है ज्याधा preventera नहीं करना ठीक करना है ताकि हम खा सके उसके साथ कि या जिसके भी साथ आप खाना चाहते हैं तो आप उसके साथ धोसे के साथ क Dreams एक या मेंदु बढे के साथ भी खा सकते हैं और बार भी या उसके साथ भी खा सकते हैं खांडवे के साथ बता रहे हूं में यह खांडवे के साथ भी आप खा सकते हैं तो आपकी चाहिसे आप जहसे खाना चाहें तो इस तरीके की चट्नी नी देखिंगे बनाइए यह sackみ हमारी तयार हो गई यह देखे अब आप खाने के लिए तैयार हो गए चलिए अब दूसरी श्टेप देखते हैं यह अब यह मैंने आधा कटोरी मेरे पास चावल बने बने बेचावल बचे थे तो मैंने यह आधी कटोरी चावल हैं मेरे पास बचे हुए तो इससे मैं आपको खांडवा बनाना लहीं तो मैं अगर आप kaufen law बना रही हूं तो आप देखिए हम अगरा आप ज्यादा बनाना चाते तो इससाफ से आप देख लीजिए अमने आदी कटोरी लिए हैं अधी कटोरी बचे थे हमारे अगर आपके ज्यादा बचेंगे तो आप उसे साफ से देख लीजिए तो अपने यह अधा कटोरी चावल जो बचेवे हैं वह हम जार में डाल देंगे मेक्सी के जार में और फिर उसके बाद हमने एक कटोरी क्या रवा लिया है तो आप ज्य साफ से आपको रवा भी ज्यादा लेना पड़ेगा इसका विसेश ध्यान रखिए और अच्छे से और क्या करेंगे अब हमने चांच लिया है जिसे आप चांच की जगा धहीं डालना चाहें तो धहीं डाल सकते हैं दोनों में से कोई भी एक चीज में तो चांच डाल रही ह जिसका मैंने ऊपर का पानी निकाल दिया है और नीचे जो जम जाता है न गाड़ाच ऑड़ेगा थियुसे तो यह देखिए आप चांच और धाहीं चाहें तो धहीं भी ले सकते ह의 हैं दोनों मेंसे पर एक चीज को इसी भी लेना है आपको दोनों चीजे में डालिए गार दोनों अगर डाल देंगे नाप चांच और धहीं तो आप ज्यादा खट्टा हो जाएगा और आपको खाने में मजरा नहीं आएगा देखते हैं और अब यह डाल दिया हमने चावल और यह अब पीस लेंगे वं पीज क Taiya मेरी ऐसी क्या है तरीक विचलेगा देख्लों नहीं हमें TH Brady आ व्यादा पतला होना कि बीचल जाएगा लेकिन पतला नहीं चलेगा इस और यह अब हम खाने का सोडा डालेंगे तो इसमें खाने का सोडा डालकर और अच्छे से मिला लेंगे इस तरीके से मिला लिया है और आप क्या करना है अब तेल गरम हो गया है अब तेल धीमी आच रखना है और आप यह तील और जीरा दोनों को हमने मिक्स कर लिया है अब इस तरह से हम इसमें तड़क आएंगे तो आप तेकिए कि यह देखिए इस तरीके से यह तड़क गया तील और जीरा अच्छे से हो गया है तो अब हम यह बेटर डाल देंगे इसमें और आज दिमी ही रखेंगे और यह देखिए यह डल गया और अब हम कोई भी उंडा बरतन जो भी हो उंडी चीज पर ढाकिएगा तो इस तरीके से हम ढाक देंगे और फिर हमें क्या करना है थोड़ा सा तेल हम आए लगा लेंगे उपर भी लगा देंगे थोड़ा जैसे सुकने लगता है ना तब हम थोड़ा थोड़ा तेल किनारों पर लगा देंगे और उपर भी थोड़ा सा लगा देंगे और फिर उसके बाद हम पलट देंगे यह देखी है ना अब पलटेंगे यह इस तरीके से हमने पलट दिया है ना देखिए आपने देखा ना कि इस अच्छे से अंदर नीचे से भी हो गया इस घुज गया ना एक दम कड़ाई साफ है देखिए तो सुंबे के अंदर यह उसके अंदर गुज गया है सुंबा तो आप है ना पलट दिया यह देखिए इस तरीके से ना पलटने में भी बहुत आसानी हुई है बहुत आसानी से पलट जाता है बस आपको ध्यान रखना है कि थोड़ा सा तेल ज्यादा लगेगा इसमें थोड़ से कलर हो जाएगा आपका अच्छा से पक जाएगा अब उंधा कर दिया हमने इसको पलटा दिया है ना नीचे से भी अच्छे से पक जाएगा यह और फिर हमने और थोड़ी सी देर उसको ढग दिया था और यह देखिए होगी आप निकाल लेंगे इसे यह ना यह इस तरीक एपन नहीं को सब्सक्राइख सेलेह थे अजीद देख सकते हैं वह यह इस में तो भाज बनाया है तो हमारी पिशली मीडियों करें घृत चट्नी से खा सकते हैं, मेंदू बड़ा, इतना उसका टेस्ट जचानों लग गए तरीका भी अलग है और टेस्ट भी अलग है जो अप पहले पराना मेंदू बड़ा खाते थे उससे बड़िया चेस्च है इसका एकदम नया bathing तो आप मेंदू बढ़ा भी जरूर ट्राइ करिएगा चलिए और मेरे यह थी फ्रेंड मेरी वीडियो बचे हुए चावल से खांडवा बनाने की और हरी चटनी तो इंजाइ करिए और मुझे बताईए कि केसा बना बचे हुए चावल से केसा लगा खांडवा आपको है न और आजके लिए पेंड इतना ही बाई बाई